है दोस्तो आप से भी कर स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में मैं आप देखें ट्विक्स ररनर आज मैं बताऊंगा कि अपने वाट्सब में अपने ही फोटो को कैसे स्टिकर की जैसा यूज कर सकते हैं तो आज ये छोटा सा वीडियो लेके आया हूँ तो दोस्तो इस्टार्ट कर से पहले मैं बताना चाता हूँ कि आप में चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना तो चलिए दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं है दोस्तो आपने फोटो को स्टिकर बनाने के लिए दो एप्लिकिसन की जूरत है पहले आपको background eraser install करना पड़ेगा तो देखिए यहाँ मैं पहले से install कर चुका हूँ इसके बाद आपको personal sticker for WhatsApp डाउनलोड करना होगा देखिए मैंने पहले से install इसे भी कर लिया है आपको सबसे पहले background eraser open करना होगा यहाँ पर load यह photo में click करना होगा और allow करना होगा और अपने हिसाब से यहाँ पर photo select कर सकते हैं आपने photo select कर लिए और इसे अब आप crop भी कर सकते हैं देखिए मैंने crop कर रहा हूँ उसका done करिए इसके बाद आप magic tool की जरीए आप अपने background की erase कर सकते हैं मैंने जल्दी से किया इसलिए मैं background की उतना अच्छा से clean नहीं हुआ है तो देख सकते हैं उसके आप करने के बाद आप done कर दीजिए और यहाँ पर अपना smooth आप control कर सकते हैं control करने के बाद save कर दीजिए और save करने के बाद आप open करिए प्रेशनल इसके ओपन के प्रेशनल इस्टिगाया और वाट्साप और नीचे कीजिए और यहाँ पर देख से eraser में मैं तीन फोटो दिखाई दे रहा है तो इसको आपको simple से add करना है add करने के बाद वाट्साब में क्लिक करना है उसके add कर देना है अब वाट्साब ओपन कर लिजिए आप किसी को भी भेजना होता हो तो यहाँ देखिए मैं open कर लिया हूँ यहाँ पर आप smile का जो option है यहाँ पर क्लिक कर दिजिए क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे में 3 icon दिखाई दे रहे हैं को राइट वाला क्लिक कर दिजिए यहाँ पर देख सकते हैं मेरा फोटो दिखाई दिए रहा है यहाँ पर क्लिक कर दिजिए क्लिक करने के बाद यहाँ देख सकते हैं मेरे जितने भी स्टिकर है सो हो रहे हैं तो आप अपने फ्रेंट को ऐसकर की भीज़ सकते हैं तो मुझे उमीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो मुझे उमीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पुरा समझ में आया होगा कि आप वाट्साप पर कैसे स्टिकर बना सकते हैं तो आपको य वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक सियर सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में